नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। इस video में बात करने वाले हैं railway technician नई भर्ती 2024 के रिगार्डिंग। जैसा कि आप लोग के मालूम होगा कि इक्यानवे सौ चौवालीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 9 मार्च से शुरू है। दोस्तों अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ Railway के द्वारा ऑफिशियल FAQ जारी किया गया है। दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी सवाल पूछ रहे थे, तो दोस्तों सारे सवालों का जवाब आ चुका है और बिल्कुल ऑफिशियल। तो video को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों ये रहा ऑफिशियल FAQ, कुल मिलाकर के बहत्तर सवालों का जवाब दिया गया है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट जितने भी सवाल हैं इस video में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों स्टार्टिंग में तो यहाँ पे मेंशन किया गया है कि कब से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होना है, तो यहाँ पे सारे मेंशन किए गए हैं, देख सकते हैं नौ तीन दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है और आठ चार दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। वही मॉडिफिकेशन के बारे में भी इसमें चर्चा किया गया है। यहाँ पे नौ चार दो हज़ार चौबीस से लेकर के अठारह चार दो हज़ार चौबीस तक मॉडिफिकेशन करेंगे और मॉडिफिकेशन करने के लिए आपको ढाई सौ रुपये का चार्ज लगेगा। दोस्तों यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल पूछा गया है कि my final result are expected after आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस, कैन आई अप्लाई? अगर आपका रिजल्ट आठ अप्रैल के बाद में आता है तो दोस्तों आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि जिन अभ्यर्थियों का आठ अप्रैल के बाद में रिजल्ट आएगा या फाइनल रिजल्ट आएगा वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। वही दोस्तों ट्वेल्व नंबर पर यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया गया है, देख सकते हैं how many pay levels are there in. तो जैसा कि आप लोग के मालूम होगा इसमें दो प्रकार के पोस्ट है, लेवल फाइव का है और लेवल टू का है। लेवल फाइव में टेक्नीशियन ग्रेड वन का है और लेवल टू में टेक्नीशियन ग्रेड थ्री का है। थर्टी नंबर प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं can I submit common application for both pay levels. देख सकते हैं आंसर मिला है no, separate application must be submitted for each pay level. तो दोस्तों दोनों पोस्टों के लिए आपको अलग-अलग आवेदन करने होंगे और अलग-अलग आवेदन करेंगे तो आपको अलग से पेमेंट भी करने पड़ेंगे। वहीं फोर्टी नंबर पर प्रश्न देख सकते हैं, उन्होंने मेंशन किया है कि can I submit a signal application technician grade one signal and four technician grade three post. देख सकते हैं इसके लिए क्या जवाब आया है, no, technician grade one signal pay level five and technician grade three pay level two belongs different pay levels, a separate application must be submitted for each pay level. तो दोस्तों साफ साफ बोला है कि दोनों पोस्टों के लिए अलग-अलग आपको आवेदन करना पड़ेगा और दोस्तों दोनों के लिए अलग-अलग जोन भी चूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आगे मेंशन भी किया गया है। फिफ्टी नंबर प्रश्न देख सकते हैं, can I apply to different R R B for different pay levels. Answer में देख सकते हैं यस, आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप दोनों पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों अलग-अलग जोन को चूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए जाए कि आपने टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए आरआरबी मुंबई चूज कर लिया, लेकिन टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के लिए आप सोच रहे हैं कि सिकंदराबाद हमको फॉर्म अप्लाई करना है, तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्सटी नंबर पे यहाँ पर देख सकते हैं is the fee common for both the application. दोस्तों इसके लिए कॉमन नहीं है, जब आप अलग-अलग जोन में अप्लाई कर सकते हैं तो दोस्तों आपको अलग-अलग ही आपको पेमेंट लगेंगे। तो दोस्तों आप लोग को अलग-अलग पेमेंट देने होंगे।
सेवेंटी नंबर प्रश्न है, can I apply to more than one RRB for the same pay level. यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एक अभ्यर्थी एक आरआरबी के अलावा दूसरे आरआरबी में भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्या। दोस्तों सेम पे लेवल पर आप अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे ऊपर बताया कि आप लेवल 5 और लेवल 2 के लिए अलग अलग जोन में अप्लाई कर सकते हैं, पर अगर आप सोचते हैं कि लेवल 2 के लिए ही यानी टेक्नीशियन ग्रेड 3 के लिए ही दो दो जोन में अप्लाई करें तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। देख सकते हैं हाईलाइट करके मेंशन कर दिया गया है, no you should not. Next प्रश्न है यहाँ पे कि I have qualification in both ten plus two in physics and math and I T I in prescribed trade, can I submit two application separately for technician grade 3 post. तो दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी सवाल पूछ रहे थे कि टेक्नीशियन 3 में तो दो प्रकार के पोस्ट है, एक जो पोस्ट है आपको टेन प्लस टू यानी पी सी एम वाले के लिए है और आई टी आई वाले के लिए है। तो बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर मैं तो पी सी एम से भी कर रखा हूँ, आई टी आई भी कर रखा हूँ, तो क्या दोनों पोस्टों के लिए अलग अलग अप्लाई कर सकते हैं? आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप आई टी आई कर रखे हैं और अप्लाई कर रहे हैं तो दोस्तों आप लोग को एक ही बार अप्लाई करना होगा। अगर आप दो बार करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे हाईलाइट करके मेंशन भी कर दिया गया है, applying to more than one RRB for the same pay level by a candidate will result in the reject of all application for pay level and debarment from all future examination of RRB and RRC. तो समझ सकते हैं, जिसके लिए देख सकते हैं यहाँ पे कितना पेनल्टी बड़ी लग रही है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको सीधे एग्जाम से डिबार कर दिया जाएगा और आप आरआरबी और आरआरसी के एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो दोस्तों आप लोग ऐसा गलती नहीं कीजिएगा। देख सकते हैं आगे पूछा गया है कि I have undergone LASIK surgery, I am eligible to apply. दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं उन्होंने मेंशन किया गया है कि अगर आप लेसिक सर्जरी करवा रखे हैं या करवाने वाले हैं तो आप जितने भी यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री वाले पोस्ट हैं उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद में जो पोस्ट हैं जैसे बी वन है, बी टू है, सी वन है, ये सारे जो पोस्ट हैं उसके लिए एलिजिबल होंगे, पर ए थ्री वाले पोस्ट के लिए लेसिक सर्जरी वाले एलिजिबल नहीं होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था कि why Aadhaar verification is required. तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा जब एग्जाम होता है उस समय आधार कार्ड खोजा जाता है, उसी से वेरिफिकेशन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपके आधार कार्ड बने हैं तो आधार कार्ड जरूर दे दीजिएगा। और यहाँ पे ये भी मेंशन कर दिया गया है कि अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो क्या क्या यूज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं आपको ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पासपोर्ट हो गया, पैन हो गया, वोटर आई डी कार्ड हो गया और एम्प्लॉयर आई डी हो गया। उसके बाद में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, ये सारे जो प्रूफ हैं आप दे सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट 22 नंबर क्वेश्चन देखें तो बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया था कि what document should I produce if I have early day change my name. तो दोस्तों अगर आप नाम चेंज किए हैं तो देख सकते हैं उसके लिए आपको रिलेवेंट डॉक्यूमेंट चाहिए कि आप किस बेसिस पे आप अपना नेम चेंज किए हैं। वही दोस्तों जब फॉर्म फिलअप करेंगे, आप क्रिएट अकाउंट करेंगे तो वहाँ पे भी ऑप्शन आता है ओरिजिनल नेम और चेंज नेम। तो दोस्तों आपको वहाँ पे फिल कर देना है और जो आपका दोनों चेंज है, आपने जो नाम चेंज करवाया है उसका डॉक्यूमेंट और पहले वाला डॉक्यूमेंट दोनों जाकर के आपको दिखाना होगा डीवी के टाइम में।
उसके बाद दोस्तों 25 नंबर प्रश्न देखते हैं, can I change my chosen RRB. तो दोस्तों you can not change chosen RRB after submission of application. तो एक बार फॉर्म अप्लाई करने के बाद में आप आरआरबी चेंज नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, can I edit my details during the application process. देख सकते हैं एप्लीकेशन आप प्रोसेस में है तो आप फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, जितने भी कीजिए, जब तक आप फाइनल सबमिट नहीं करते हैं जब तक आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे who are eligible for free travel authority. तो दोस्तों जो कैंडिडेट एस सी एस टी होते हैं, शेड्यूल कास्ट होते हैं और शेड्यूल ट्रिब कास्ट होते हैं, उन्हीं को यहाँ पे फ्री ट्रैवल अथॉरिटी मिलता है, दूसरे कैंडिडेट को नहीं मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं how do I avail free travel fee railway pass. तो दोस्तों इसके बारे में भी मेंशन किया गया है। This facility is available only for S C S T candidate. While filling up online application such candidate should choose yes from the drop down under do we do you wish to avail free rail travel pass for the exam and fill nearest railway station. They are also required to upload their caste certificate. तो दोस्तों जो candidate S C S T certificate यहाँ पे सबमिट करेंगे और ये प्रोसेस करेंगे तो उनको फ्री में पास दिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों प्रश्न पूछा गया है how can I receive the free travel pass. तो दोस्तों in case of eligible S C S T candidate their city intimation slip e call letter itself भी कंटेन फ्री ट्रेवल अथॉरिटी। तो दोस्तों जब आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे या सिटी इंटीमेशन जारी होंगे तो दोस्तों उसमें आपको मेंशन रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं I am unable to upload my caste certificate. तो दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर मेरा कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड नहीं हो रहा है, तो उसको साइज यहाँ पे देख लीजिए, उसमें भी पीडीएफ में भी मेंशन किया गया था, नोटिफिकेशन में भी कि 500 के से अंदर का होना चाहिए, यहाँ भी मेंशन किया गया है।